Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल और आज मैं एनालिसिस करने वाला हूं nifty और Bank Nifty का 15 मिनट का intraday कैंडल चार्ट। 28 दिसंबर को मैं वीडियो अप, 27 दिसंबर को वीडियो अपलोड किया था, 28 डेट के लिए एनालिसिस करने के लिए वो वैसे ही चला। आज मैं एनालिसिस कर रहा हूं दोस्तों कल के लाइव मार्केट में ट्रेड करने के लिए, और ऑलरेडी मैं थोड़े कॉल दे चुका हूं, दो के दो कॉल अचीव हो चुके हैं। और कल का मार्केट कैसे रहेगा सभी लोगों को बहुत क्या होती है जिज्ञासा होती है कि जानने के लिए कि मार्केट इंथुजियाज्म होता है, कैसे है कैसे रहेगा, राइट। तो उसके हिसाब से मैं एनालिसिस करने वाला हूँ दोस्तों। पहली बात कंफर्म कर दूं, कल मार्केट में चाहे वो गैप अप हो जाए या गैप डाउन भी हो जाए, मार्केट में कल प्रेशर थोड़ा बहुत आपको बाइंग दिखेगा, उसके बाद सेलिंग पकड़ेगा। इसका रीजन है एमएसीडी। एमएसीडी एक ऐसी चीज है जो कॉम्प्लिकेटेड बनाते हुए इंडिकेशन को गलत रास्ते पे लेके जाती है। तो मेजर जो सोर्स है स्टॉक में पब्लिक को पैनिक करने का वो है एमएसीडी। तो राइट, तो एमएसीडी से डरने वाली बात नहीं है। एमएसीडी इंडिकेशन सेलिंग ही बता रहा है क्योंकि ये प्लस लेवल पे आज के दिन थोड़ा बहुत कॉम्प्लिकेटेड किया, पर सेकंड हाफ में देखो ट्रेंड रिवर्सल रिकवरी, और कल चाहे वो गैप अप भी हो जाए गैप डाउन भी हो जाए, मार्केट में प्रेशर थोड़ा बहुत बाइंग के बाद सेलिंग ही होने वाला है। और लेवल्स 17,300 लेवल Nifty 50 ब्रेक कर गया दोस्तों, आपको 17,800 लेवल तक बस पॉजिटिव ही रहेगा, चाहे वो 5 दिन हो चाहे वो 10 दिन हो, ये लेवल लगे तक मार्केट आपको पॉजिटिव रहेगा, सी, सिंसियर पॉजिटिव रहेगा, नॉर्मली करेक्शन देगा, ज्यादा करेक्शन नहीं देगा। प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल सपोर्ट पकड़ा, ट्रेंड इसमें ही बनाया और गैप अप करते हुए मार्केट को ऊपर लेके गया, पर 17,240 लेवल ब्रेक नहीं कर पाया, यानी ट्रेंड अभी इसी में सेट करने वाला है। कल थोड़ा बहुत भी ऊपर जाए ट्रेंड रिवर्सल ही आएगा। उसके हिसाब से मैं कंप्लीटली सजेस्ट करूंगा दोस्तों, आपको 17,200 का भी पुट उठा सकते हो, 17,100 का भी पुट उठा सकते हो। और ये बेवकूफी नहीं करना है 17,300 का पुट उठाऊंगा ये इन द मनी हो जाएगा, आउट द मनी नहीं होगा, ये बेकार चक्करों में मत पड़ो, उल्टा कंफ्यूज ही हो गए, उससे ज्यादा कुछ नहीं हो गए।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
Nifty bank का ये 15 मिनट्स का इंटरडे कैंडल चार्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। आज मैं कुछ ड्रॉ करके लाया हूँ आप लोगों को डिटेली समझाने के लिए, क्योंकि अगर स्टॉक थोड़े लोग गलती में बोल रहा हूँ, गलती जो होती है 35,100 पे है, तो काफ़ी लोगों का गलती ये होता है कि अगर स्टॉक का इंडेक्स यहाँ से ऊपर जा रहा है तो 35,100 का ही कॉल उठाते हैं, अगर यहाँ से इंडेक्स नीचे जा रहा है 35,100 का ही पुट उठाते हैं, यानी कहाँ से ट्रेंड चेंज हुआ वहां का ही पुट और कॉल उठाते हैं, जो सरासर गलती है। क्योंकि अगर वो वही प्राइस पे रहेगा तो more than hundred rupees higher value पे है। अगर वहां से गिरने भी वाला है तो भी हायर वैल्यू हंड्रेड रुपीज ही होगा, अगर वहां से बढ़ने भी वाला है हंड्रेड रुपीज ही होगा। अगर आपको पता है कि भाई हमारा इंडेक्स 35,000 के लेवल पे जाने वाला है, तो आप 35,100 के लेवल के पास 35,000 का कॉल पुट खरीद लो, आपको ये कितने में मिलेगा, एक सौ पचास रुपये में मिलेगा, वरना 170 में मिलेगा। जैसे जैसे हमारा इंडेक्स नीचे आते रहेगा वैसे वैसे 35,000 का पुट का वैल्यू जो है बढ़ता रहेगा। जिधर आपको सौ रुपए का ट्रेंड इंट्राडे में क्यों नहीं मिलेगा भाई, एक बार ऐसे भी सोच के देखो। दूसरी बात, अगर कॉल खरीदना है आपको, अभी 35,100 पे रुक गया पर सपोज समझो, तो आपको पता है 35,400 पे जाने वाला है, तो 35,400 का ही कॉल ले लो। यहाँ जो प्राइस है वो प्राइस का कॉल लोगे तो दोस्तों आपको 100% लॉस होगा, 100% लॉस होगा, 1000% भी लॉस होगा, मैं ये भी बोल रहा हूँ, उतना गारंटी के साथ बोल रहा हूं मैं, समझ जाओ। तो कभी भी आपको ट्रेडिंग एनालिसिस करनी है तो आगे का सोचो कॉल खरीदना है, अगर पुट खरीदना है तो पीछे का सोचो। वहां ठहर के वही वैल्यू का सोचोगे तो दोस्तों घटोगे, बहुत डेंजर घटोगे, और मेजर लॉसेस ऐसे ही होती है मार्केट में। अभी आज मार्केट में सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू होके बाइंग हुआ, इसके हिसाब से कल के लाइव मार्केट में गैप डाउन ओपन हो जाए या गैप अप भी ओपन हो जाए, प्रेशर सेलिंग का ही है दोस्तों। कल फर्स्ट हाफ में कुछ भी ट्रेंड दे दे तो आप सेलिंग का ही खेलोगे, पर अगर ये बाइंग जाना चाह रहा है तो मेजर लेवल से दोस्तों 35,400 ये लेवल ब्रेक करेगा तो ही आपको बाइंग है, वरना बाइंग है ही नहीं। अगर ये लेवल तक नहीं जा रहा है तो आपको 34,900 का लेवल पकड़ेगा, जो आप एक्सपायरी तक लेकर चल सकते हो।